बड़ा गौर से देखिएगा, एक मिनट भी स्किप नहीं कीजिएगा क्योंकि ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण बातें मैं करने वाला हूं।
अच्छा।
नमस्कार, प्रणाम, मैं आपका भाई chhotutabahi और आप देख रहे हैं Tabahi News bhojpuri। जी, एक क्रिएटर भड़ुआ के क्रिएटर लड़ुआ के गड़ुआ कुछ ऐसा ही ना,
ठीक है, समझ गया।
ना sorry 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 creatorbabua, इनका नाम है महाराणा प्रताप के वंशज राणा दीपू सिंह जी, हाजिर हो।
ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ।
लगता है फिर आज मंडप जला कर आया है। नहीं समझे? आइए समझाते हैं पूरा विस्तार से। ए भैया, ये जो बबुआ है, ये बबुआ को बड़ा जातीय उन्माद फैलाने में और जातिवाद करने में बहुत इनको मजा आता है। अभी कल ही इनकाउंटर में एक atikahmad का बेटा asad को मारा गया है, यानी कि योगी सरकार की वहाँ पे बुलडोजर की सरकार तो कहीं ही जाती है, तो यूपी पुलिस झांसी में atikahmad के बेटे को asad को मार गिराया है। हालांकि अब वो यूपी पुलिस समझे और वहाँ के मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी जी समझे, लेकिन इस बबुआ को लग रहा है, ये लगता कि यही इनकाउंटर में चल गया और यही इनकाउंटर में मार गिराया atikahmad के बेटे को, और बड़ा खुश मिजाज होकर बोल रहा है कि अभी और गुंडों का नंबर है। सभी नेताओं को ये गुंडा कहता है। कभी-कभी ये tejpratap yadav जी को भी, अ, अनाप शनाप और उनके बड़े बेटे तेजस्वी प्रसाद यादव को भी बोलने का प्रयास करता है। तो आप ये पहले सोचिए कि पत्रकारों का या फिर सोशल एक्टिविस्ट का जजमेंट करना काम नहीं होता है। मैं भी चाहूँगा तो जजमेंट कर सकता हूं, तो फिर पत्रकारिता नहीं रह जाएगी। कुछ दिन पहले आकांक्षा दुबे की वहां पर आपने देखा ही होगा कि मैंने लगातार उनके घर से जाकर कवरेज करने का प्रयास किया। आकांक्षा दुबे मामले में इस भाई को, अ, लंकवा मार गया था या फिर क्या हुआ था पता ही नहीं है। ये बेचारा कुछ नहीं बोल पाया। क्यों नहीं बोल पाया भगवान जाने। शायद लगता है कि उस समय इनको जातीय कीड़े ने और सुमानी कीड़े ने नहीं काटा था। सुमानी कीड़े समझ रहे हैं ना?
हाँ तो सुनी ना। ए राजा छोटा सा फसेना गर्मी होला।
इनको सुमानी कीड़े ने काट लिया है भाई राणा दीपू सिंह को, और ये बताना चाहते हैं कि मैं बबुआन हूँ। नहीं, सॉरी, माफ कीजिएगा, ये जानते हैं कौन से <laughs> समाज से आते हैं, किस जाति से आते हैं? दरअसल ये हैं चंद्रवंशी समाज से,
अच्छा।
लेकिन सिंह जी का ये टाइटल लगाकर खूब मशहूर है भैया ही। और दिल्ली में बैठकर और ये रूम से ये फेसबुकिया गुंडे की तरह दिन भर टाए टुई टाए टुई टाए टुई। ये कभी मनीष कश्यप के मुद्दे पर, हालांकि मनीष कश्यप से मतलब इनको कुछ नहीं है, इनको चाहिए सस्ती टीआरपी। मैंने भी सोचा कि थोड़ा सस्ती टीआरपी इन्हें हम भी दे दें, तो क्या दिक्कत है भाई, टीआरपी ही आपको चाहिए तो लीजिए मैं भी आपको टीआरपी दे दे रहा हूँ। ये कभी tejpratap yadav को गलियाता है, कभी समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव के जितने भी कार्यकर्ता हैं सभी को गुंडा कहता है। आरजेडी की सरकार को यहाँ पर जंगल राज और न जाने कौन कौन से भाषा का यूज करता है तेजस्वी प्रसाद यादव जी को। मैं पूछना चाहूँगा तेजस्वी प्रसाद यादव जी और बड़े भैया तेजू भइया से कि इस पर बुलडोजर कब चलाइएगा? इसको आप लोग काहे नहीं बुलडोजर वाले के चहेट रहे हैं? इसको भी चहेटना चाहिए था। और नहीं चहेटिएगा तो कभी ये छपरा में दंगा करवाएगा, यादव वर्सेस राजपूत में लड़ाई लगवाएगा। मतलब कि ये जहाँ जाता है सिर्फ दंगा फैलाने का काम करता है, उन्माद फैलाने का काम करता है। तो ऐसे ऐसे उन्मादियों पर आप कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं? सिर्फ पत्रकारों पर आप लोगों ने कार्रवाई कर देते हैं, पत्रकार डरे सहमे रह जाते हैं। लेकिन ये फेसबुकिया गुंडे जो हैं वो कभी तेजू भइया कभी tejpratap भैया को मीठा मीठा बात कह के और डसने का काम करता है। तो क्या इसके लिए बुलडोजर या फिर कुछ आपके पास उपाय नहीं है? हम तो कह रहे हैं तेजू भइया को कि इसको लालटेन लेकर खोजिए, और ये जहां भी गुर्गा छिपा हुआ है, ये बहुत बड़ा ये जातीय उन्माद फैलाने वाला सुमानी कीड़ा है। इसको जब तक आप नहीं दबोचेंगे तो भैया ये बिहार से लेके पूरा देश को खतरे में डाल देगा और हिंदू मुस्लिम करा के पूरा दंगा राइट करा देगा। ये इतना खुश नजर आ रहा है कि atikahmad का बेटे मारा गया, जैसे बुझा रहा है कि बहुत बड़ा ये जंग जीत कर आया है और मेडल शायद लगता है कि इन्हें ही मिलने की संभावना है, मैन ऑफ the match इन्हों, इन्हें दे, देने की संभावना है।
ठीक है, समझ गया।
जब आकांक्षा दुबे की वहां पर जो घटना हुई उसमें क्यों नहीं बोला, होटल मालिक के ऊपर क्यों नहीं सवाल उठाया? क्योंकि होटल मालिक शायद इनके लगता है कि हितजन या रिश्तेदार लग रहे होंगे शायद। वहां पर योगी बाबा जो हैं, बुलडोजर वाले बाबा हैं, शायद इनको मामा मौसा फूफा लग रहे होंगे शायद, इसीलिए। तो मैं पूछना चाहूँगा कि जातीय रोग से ग्रसित लोगों को जो जाति, जातीय उन्माद फैलाते हैं, और ये बिहार का कहा जाता है, न जाने कहाँ का है, बिहार का यूपी है, उड़ीसा कहाँ का है, मुझे मालूम नहीं है। तो ऐसे लोगों पर तेजू भैया, तेजस्वी भैया, नीतीश कुमार जी का कानून का डंडा कब चलेगा? इसको भी भेज देना चाहिए तेल हंडा में, तो इसको तो आप लोग नहीं भेजते हैं। ये दिल्ली से बैठकर खूब गुंडे की तरह, असली गुंडा यही है, इसका मुंह देखिएगा तो लगेगा कि सुगा की तरह आके कुछ ना कुछ माने कि बिना निहाए धोआए बिना बरस उरस किए हुए लग जाता है तेजस्वी यादव और tejpratap yadav जो कि कोसने में, कभी हिंदू कभी मुस्लिम, मतलब ऐसा ऐसा ये दंगा फैलाता है भाई कि इसको आदमी पकड़ नहीं पाता है, पहचान नहीं पाता है। आखिर कब तक? हालांकि यूपी में प्रशासन या फिर सरकार, यूपी सरकार वहां पर कभी कभी फर्जी इनकाउंटर भी कर देती है, जैसे पुष्पेंद्र यादव की फर्जी इनकाउंटर में मारे गए और कहा कह दिया गया कि अपराधी थे। हालांकि यूपी में एक बात है, मैं गया था यूपी में, मैं देखा कि ब्राह्मणों के साथ और मुसलमानों के साथ सौतेला व्यवहार वहां हमेशा किया जाता है। जैसे कभी विकास दुबे की गाड़ी पलट दी जाती है और मार दिया जाता है कि इनकाउंटर में और भाग रहा था अपराधी। ठीक है, आपराधिक मुकदमे किसी पर दर्ज होते हैं तो क्या उसे जीने का अधिकार नहीं है? तो फिर अगर जीने का अधिकार नहीं है, पुलिस ही मार गिराएगी तो संविधान, कोर्ट, कानून, कचहरी फिर बेकार है। कोर्ट से सजा हो सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट से लेकर हर एक कोर्ट बैठे हुए हैं, तो ऐसे लोगों पर आ, कोर्ट ना भेजकर सीधे आ, शूट कर दिए जाते हैं। हालांकि शूट किए किन कारणों से, हालांकि किसी आ, मामले में वांछित अपराधी भी था अरशद asad आ, कोई पाल थे उनके कांड में संलिप्त था, ठीक है इनकाउंटर, लेकिन creatorbabua को जिस तरीके से आके जातीय उन्माद फैला रहा है, तो ये चाहता है कि हिंदू मुस्लिम राइट हो। कुछ दिन पहले तमिलनाडु में दम भर उन्माद फैलाया, मजदूर वर्सेज बिहारी, बिहारी वर्सेज तमिलनाडु, खूब ये देशद्रोही वाला काम किया। इस पर भी यूएपीए एक्ट लगना चाहिए था, इस पर भी नशा लगना चाहिए था, एनएसए लगना चाहिए था। तो इसको तो तेजू भैया और तेजस्वी भैया ना जाने कहाँ सोए हुए हैं, इसको खोज ही नहीं रहे हैं। लेकिन आपका असली गुंडा तो ये creatorbabua छुपा हुआ है दिल्ली में। दिल्ली की सरकार से मैं अरविंद केजरीवाल जी से कहना चाहूँगा कि आप सफाई अभियान चलाते हैं, झाड़ू लेकर ना जाने रोड पर कितने लोगों को भेज देते हैं। आपका दिल्ली में फेसबुकिया गुंडा बैठकर और रूम से पूरा बिहार से लेकर पूरा देश में सब जगह जातीय उन्माद फैलाता है, झाड़ूया लेकर काहे नहीं चढ़ते हैं आप? केजरीवाल जी से मैं पूछना चाहूँगा। तो झाड़ू लेके केजरीवाल जी सिर्फ दिखा रहे हैं कि मैं सफाई करता हूं, और ऐसा ऐसा गुंडा की सफाई कब कीजिएगा? एक गुंडा दिल्ली में ही छिप कर अब आपके यहाँ बैठकर और मैंने एक दूसरे में खूब लड़ाने का प्रयास करता है। हम लोग ग्राउंड पर जाकर रिपोर्ट दिखाते हैं और सभी न्यूज़ को कवर करते हैं, जजमेंट नहीं करते हैं। बस जिनका जो कहना होता है मैं उसको डालता हूं। लेकिन ऐसे ऐसे फेसबुकिया गुंडे को कब शांत करेंगे आप? फेसबुकिया गुंडे पर बुलडोजर तो नहीं चल सकता है क्योंकि ये यूपी का नहीं है, लेकिन दिल्ली में बैठा हुआ है, इस पर झाड़ू तो चल सकता है।
क्योंकि वहाँ पर केजरीवाल जी की सरकार है, तो केजरीवाल जी भी लग रहा है कि कहाँ सोए हैं, उनको स्वाइन फ्लू हो गया है, क्या हो गया है, वो भी नहीं ध्यान देते हैं। लेकिन झाड़ू लेकर केजरीवाल सर से मैं आग्रह करना चाहूँगा, विनम्र विनती करना चाहूँगा श्रीमान कि झाड़ू लेकर वहाँ से इसको चहेटिए। अब बिहार में इसको तेजस्वी भैया और तेजू भैया लालटेन लेकर तो खोजेंगे ही। तो ऐसे ऐसे फेसबुकिए गुंडे को बहुत जल्द चिन्हित करके और निकालना चाहिए और इसे भी भेजना चाहिए वही भितरामपुर मेले में जहाँ की इनके आका लोग बैठे हुए हैं। हालांकि मैं जो बनाता हूँ न्यूज़ को, तथ्य और लॉजिक होते हैं उसमें। अब मुझे जो अच्छा लगता है मैं वही करता हूँ। आपको मैं बता दिया था, मैं सभी को एक समान मानता हूँ, लेकिन जो गलत करते हैं भैया काहे तो हमको अंदर से पावर आ जाता है। मैं सोचता हूँ कि थोड़ा इन्हें भी दिखाया जाए। ये फेसबुकिया गुंडे को तेजस्वी यादव और तेजू भैया छोड़ दिए हैं कि जाओ तुम खूब मेरे बारे में अनाप शनाप बकते रहो और मैं तुम्हें माफ़ी देते रहूँगा। नहीं, इसका अब अंत हो चुका है। और जानते हैं कि अति का अंत होना जब होता है, काल मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। आखिर तेजस्वी भैया, तेजू भैया इसको क्यों नहीं जेल भेजते हैं, क्यों नहीं अरेस्ट करवाते हैं? नहीं करवाते हैं क्योंकि वो मुख्यमंत्री के दावेदार फिर ठोकेगा कि मैं भी मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री का दावेदार हो गया। ये जब जेल जाएगा, फलना भैया जिंदाबाद, चिल्ला भैया जिंदाबाद। नहीं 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 नहीं, नहीं। ऐसे ऐसे फेसबुकिए गुंडों को चिन्हित कीजिए और सबसे पहले इसको पकड़ के यूपी वहाँ दिल्ली वाली सरकार, केजरीवाल जी, इसको झाड़ू इसके ऊपर चलाया जाए, क्योंकि ये बहुत मुंह से मुहा मैथुन करता है। कभी कभी इसको लगता है कि झाड़ू उठाइए और उसके साथ गुहा मैथुन कीजिए, तब जाके शायद ही होश में आएगा, क्योंकि ये औकात से ज़्यादा ही बकने लगा है और लगातार अनाप शनाप तेजी भैया का और तेजस्वी भैया का ये गुणगान बखान करते रहता है और हिंदू मुस्लिम कराते रहता है, राइट फैलाने का हमेशा काम करता है। जैसे छपरा में कुछ दिन पहले कांड हुई थी, जो कि यादव वर्सेस राजपूत लड़ाई बनाकर पूरा इतना दंगा फैला दिया कि एक दूसरे समाज में काफ़ी उन्माद फैलाकर अब बड़ा मैंने दिग्भ्रमित करने का प्रयास किया। हालांकि अच्छा हुआ कि समय रहते ही बिहार की प्रशासन ऐसे ऐसे गुंडे को चिन्हित करके इनके ऊपर एफआईआर कर दिया। एक creatorbabua की गरुआ लरुआ जो भी है, थोड़ा इन्हें भी आप चिन्हित करके कार्रवाई कीजिए, नहीं तो ये अतीक अहमद के मौत पर जश्न मना रहा है तो न जाने और मुसलमान भाई हैं इंडिया में, पूरा भारत भर में है, लगता है कि मुसलमान के मरने के बाद इन्हें काफ़ी मज़े आते हैं। तो मैं चाहूँगा कि तेजस्वी यादव जी, आपको भी ये छोटा सा एक फेसबुकिया गुंडा होकर, और आप एक मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री हैं और आप एक बड़े नेता हैं और बड़े चेहरा हैं, तो एक बड़े आदमी पर, एक नेता पर और एक मंत्री पर, मुख्यमंत्री पर जिस तरीके से सवाल उठाता है, भद्र तरीके का टिप्पणियां करता है, ये सोशली सोशल मीडिया पर गाली गलौज करता है, इन्हें भी चिन्हित करके भैया जल्द से जल्द इसको भी कार्रवाई करने की जरूरत है। नहीं तो ऐसे ऐसे फेसबुकिया गुंडा अगर पलते रहेंगे तो वो दिन दूर नहीं होगा कि बिहार में भी आपका हिंदू मुस्लिम राइट कराकर ये अपना रफू चक्कर हो जाएगा। पाँच दिन के लिए मोबाइल ऑफ कर देगा और छठा दिन फिर आएगा, फिर बकबक करेगा। इसका मतलब कि इसके अंदर कानून का डर नहीं है, इसलिए आकर अनाप शनाप बकते रहता है। मैंने किसी सरकार को या फिर यूपी सरकार हो चाहे कोई सरकार हो, मैं सरकार को अनाप शनाप नहीं बोलता हूं और ना मैं बोलूंगा, क्योंकि सरकार को अनाप शनाप बोलने के लिए हमारे पास औकात नहीं है भैया। और एक पत्रकार का नियम होता है कि सरकार के विरुद्ध न्यूज बना सकते हैं आप, सरकार को ऊंचा नीचा और अनाप शनाप गाली गलौज नहीं दे सकते हैं। बाकी आपकी राय क्या है, बस मेरा इतना ही कहना था। लेकिन मैं यही कहूँगा कि creatorbabua को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके और सलाखों के पीछे भेजिए। और एक बार मैं दिल्ली की केजरीवाल सरकार से मांग करना चाहूँगा कि जिस तरीके से आप झाड़ू झाड़ू उठाते हैं, सफाई अभियान चलाते हैं, तो दिल्ली के ही गुड़गांव में एक गुंडा छिपा हुआ है और इस गुंडे को उठाकर सफाई अभियान चलाइए और इस पर भी झाड़ू चलाइए। जब यूपी में बुलडोजर चल सकता है तो दिल्ली में झाड़ू क्यों नहीं चल सकता है? इसको झाड़ू चलाइए, झाड़ू चलाकर सलाखों के पीछे भेजिए। बहुत बहुत धन्यवाद। आपका भाई chhotutabahi.